Hello students, welcome to Tiwari Academy. तो आज हम प्रश्नावली 4.5 का प्रश्न संख्या 17 हल करेंगे। यहाँ पर दिया हुआ है कि यदि ए एक तीन क्रॉस तीन कोटि का वर्ग आव्यूह है तो एडजॉइंट ए के सारणिक का मान हमको बताना है और यहाँ पर हमको चार विकल्प दिए गए हैं, उनमें से सही विकल्प को चुनना है। तो देखिए, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए ये अपने पास सारणिक का मान है, अर्थात हमारे पास एडजॉइंट ए का सारणिक का मान हमें निकालना है। तो देखिए, सबसे पहले तो हम इस सवाल को दो मेथड से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले मेथड वन सीखते हैं। मेथड वन में देखिए हम जानते हैं कि ए इनवर्स का यदि मैं ए से गुणा करूं तो वो आई के बराबर आ जाता है। अब चूंकि आपको तो एडजॉइंट ए आना चाहिए, लेकिन यहाँ तो एडजॉइंट ए कहीं नहीं आ रहा है। तो आप देखिए यदि ए इनवर्स की आप परिभाषा लिखेंगे तो वो होती थी एडजॉइंट ए बटे सारणिक ए का मान गुणा ए आव्यूह बराबर आई हो जाएगा। तो यहाँ से एडजॉइंट ए गुणा ए आव्यूह आ जाएगा सारणिक ए का मान गुणा आई आव्यूह। अब देखिए एक हम प्रॉपर्टी पहले समझ लेते हैं। यदि ए बी दो आव्यूह हैं, उनका गुणा किया और मैं उन पर सारणिक का मान लगाता हूं तो ये मेरे पास आता है सारणिक ए गुणा सारणिक बी। तो इसी प्रॉपर्टी को मैं फॉलो करूंगा। तो आप देखिए मैं अभी क्या करता हूं कि सारणिक ले लेता हूं दोनों तरफ, तो ये आ जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए गुणा ए का सारणिक बराबर सारणिक ऑफ सारणिक ए गुणा आई। तो अभी देखिए यहाँ से आई तो अपने पास तीन क्रॉस तीन कोटि का आव्यूह होगा, तो यहाँ से आ जाएगा। इसको देखिए प्रॉपर्टी के हिसाब से मैं दो अलग अलग में ब्रेक कर सकता हूँ, तो सारणिक ऑफ एडजॉइंट ए और सारणिक ए का मान बराबर, यहाँ से देखिए ये सारणिक ए का क्यूब आ जाएगा। तो यहाँ से सारणिक एडजॉइंट ए का आ जाएगा सारणिक ए का क्यूब बटे सारणिक ए, और यहाँ से मेरे को पता लग गया कि एडजॉइंट ए का सारणिक हो जाएगा सारणिक ए का होल स्क्वायर। तो यहाँ से अपने पास ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। चलिए ये तो अपने पास मेथड वन हो गया। अब हम मेथड टू देखते हैं जो कि अपने पास फॉर्मूले से आएगा। तो मेथड टू में देखिए हमें एक फॉर्मूला याद करना है कि एडजॉइंट ए का सारणिक होता है सारणिक ए की घात n minus one. अब दिक्कत आएगी कि हमें ये नहीं पता कि n क्या होता है। तो देखिए n होता है अपने पास जो कोटि होती है सारणिक की, तो यहाँ पर हो जाएगा सारणिक ऑफ एडजॉइंट ए बराबर सारणिक ए की घात तीन माइनस एक, और ये हो जाएगा सारणिक ए का होल स्क्वायर। तो यहाँ से भी आप देख रहे हैं ऑप्शन बी ही अपने पास करेक्ट हो रहा है। जो ये मेथड टू है वो एक फॉर्मूला है और वो किसी भी कोटि के वर्ग आव्यूह के लिए हम निकाल सकते हैं, लेकिन मेथड वन हमारे पास पूरा प्रोसीजर था, तो आप कुछ भी इसमें से उपयोग में ले सकते हैं।
चलिए अब हम प्रश्न संख्या 18 पर बढ़ते हैं। ये हमारी प्रश्नावली का अंतिम प्रश्न भी है। इसमें दिया हुआ है यदि ए कोटि दो का व्युत्क्रमीय आव्यूह है तो ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट को हिंदी में हम बोलते हैं सारणिक, हमें बताना है। तो चार विकल्प हमारे पास दिए गए हैं। तो देखिए सबसे पहले तो समझ लीजिए डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स, या अगर कोई इसे लिखता है ए इनवर्स का सारणिक, तो दोनों सेम ही बातें हैं। तो देखिए सबसे पहले हम जानते हैं ए इनवर्स गुणा ए अपने पास आई के बराबर आता है। अब मैं दोनों तरफ सारणिक का मान ले लेता हूं, तो देखिए ये आ जाएगा ए इनवर्स गुणा ए का सारणिक बराबर सारणिक ऑफ इकाई या तत्समक आव्यूह। तो देखिए सारणिक तो दो भागों में व्यक्त हो जाएगा, तो ये आ जाएगा सारणिक ए इनवर्स का गुणा ए का सारणिक बराबर। देखिए आई या इकाई या तत्समक आव्यूह का हम सारणिक लेंगे तो वो हमें पता है कि वन ही आएगा, तो यहाँ से ए इनवर्स का सारणिक हो जाएगा एक बटे, आप देखिए इसको दाईं तरफ भेजेंगे तो ये भाग में चला जाएगा, तो एक बटे सारणिक ए, या मैं बोल सकता हूँ एक बटे डिटर्मिनेंट ऑफ ए। डिटर्मिनेंट अंग्रेजी का शब्द है। तो यहाँ से आप देखिए अपने पास कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो रहा है, अपने पास ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।